जिनते हैं कि अभी दिल्ली में सिवियर हीट वीव भी चल रही है पानी का क्राइसिस भी चल रहा है लेकिन इस सब के दौरान ऐसा लग रहा है कि कुछ लोग पानी की पाइपलाइन तोड़ कर इस पानी की कमी को और बत्तर बनाने का शड़यंतर रच रहे हैं कल जो साउध दिल्ली की राइजिंग मेंज हैं जो पानी की पाइपलाइन सोनिया विहार से आती है पूरे साउध दिल्ली को पानी प्रवाइड करती है कल उस पानी की पाइप लाइन में लीकेज हुई उस लीकेज और काफी सिवेर लीकेज हुई आप ये देख सकते हैं कि बहुत बड़ी लीकेज वहाँ पे हो रही थी जब हमारे पेट्रोलिंग टीम को ये पता चला तो रिपैर के लिए टीम भीजी गई वहाँ ये पाया गया कि बहुत बड़े बड़े बोल्ट बारा इंच के बोल्ट चाचार पांच पांच सेंटीमीटर लंबे बोल्ट को काट कर वहाँ पर छेद किया गया था पाइप लाइन में तो ऐसा लग रहा है कि कुछ शड्यंत्र हो रहा है और मैंने इसी संदर्ब में आज पुलीस कमिशनर को लेटर भी लिखी है मेरी पुलीस कमिशनर से बात भी हुई है कि जो हमारी मेन पानी की डिस्ट्रिबूशन लाइन्स है उन पानी की पाइप लाइन्स को पुलीस तवारा सेक्यूरिटी दी जाए इससे पहले भी आज़िए पैसे नेटरल तोपो नहीं सकती है इस बारे में क्या आप तक उस राकी काद में पुछ पता जला है कौन के लोग से पीछे क्या पर हो देखिए अभी ये तो जग जाहर है के दिल्ली सरकार और अर्विंद केजरिवाल सरकार के खिलाश रियंतर कोन रच्चरा होगा लेकिन ये लड़ाई जगडे का समय नहीं है ये आरोप प्रत्यारोप का समय नहीं है ये गंदी राजनीती का समय नहीं है यह एक ऐसा समय है जहां पर दिल्ली में बहुत पानी की किल्लत है। आज आप वजीराबाद पॉंट पर जाएंगे जहां पर यमना का पानी आता है वहां पर बिलकुल भी पानी नहीं है। मुनक कनाल में भी पानी की कमी है। इसके कारण दिल्ली के सारे वाटर कम पानी प्रोडियूस हो रहा है तो अब हार एक बात है जब पानी का प्रोडक्शन ही घट जाएगा तो दिली के अलग-अलग हिस्सों में दिक्कत होगी लेकिन अगर उस परिस्थिती में ऐसे शड्यांतर रचे जाएंगे तो जो दिली वाले पहले ही परिशान हैं उनको औ और परिशान किया जा रहा है तो मैं यह अमीद करती हूँ और मेरी जो पॉलीस कमिशनर से बात हुई है बहुत पॉजिटिव और बहुत को आपरेटिव थे वो तो उन्होंने कहा है कि जो जो में डिस्ट्रिबूशन लाइन्स हैं वहां पर पॉलीस पोर्स भी लगाई जा संतुष्टी मिलती है तो बहुत अच्छी बात है हमें बता है कि भारतिय जन्ता पार्टी वाले हमसे नफरत करते हैं लेकि वो हमसे नफरत करते करते हैं बिल्ली वालों से भी नफरत करने लगे हैं क्योंकि आखिर कर हर्याना में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार है अगर वजिराबाद पॉंड जिससे यमुना का पानी एंटर करता है वो बिलकुल खाली है आज मुनक कनाल में पूरा पानी नहीं आ रहा आज वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में रौ वाटर ही नहीं सप्लाय होगा तो पानी की सप्लाई कहां से आएगी दिल्ली वालों के पास तो मेरा तो यही आगरह रहेगा कि आरोप प्रत्या रोप करने के लिए पूरी जिंदगी पड़ी है लेकिन ये समय है दिल्ली वालों के लिए मिल के काम करने का और मैं भारतीय जनता पार्टी से भी यही आगरह करूंगी कि मोहर्याना में अपनी सरकार से बात करें और दिल्ली को कुछ और पानी दिलबाएं